दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि एक तरफ जहां पे भारत के द्वारा अमेरिका के स्ट्राइकर जैसे इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकलों को खरीदने को लेकर अमेरिका के साथ बातचीत किया जा रहा है, तो वहीं पे दूसरे तरफ रशियन कमाज टाइफून जैसे व्हीकलों को भी खरीदने को लेकर भारत Russia के साथ चर्चा कर रहा है। बेसिकली दोस्तों, ये vehicle mine protected infantry mobility vehicle है, जो कि ट्रूप्स को एक जगह से दूसरे जगह तक कैरी करने के अलावा माइंस के खिलाफ भी एक बेहतरीन प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर सकता है। पर दोस्तों, Russia से ये टाइफून जैसे व्हीकलों को खरीदने का जो डिसीजन है वो आने वाले समय में भारत के जो Kalyani ग्रुप है या फिर कह तो Kalyani स्ट्रेटेजिक सिस्टम्स लिमिटेड के लिए एक बहुत बड़ा खतरा बन सकता है। और दोस्तों, मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि Kalyani के तरफ से भी M4 के नाम पे इसी तरीके के सिमिलर व्हीकल को बनाया जाता है और अगर भारत अपने जरूरतों को पूरा करने के लिए Russia से बड़े मात्रा में ऐसे व्हीकलों को खरीदता है तो नो डाउट इससे स्वदेशी डेवलप किया हुआ ये जो M4 vehicle है इससे काफी अधिक नुकसान होगा। पर दोस्तों, यहाँ पे एक बड़ा सवाल बना हुआ है कि इंडियन आर्मी के तरफ से M4 जैसे स्वदेशी व्हीकल रहने के बावजूद भी कमास टाइफून जैसे रशियन व्हीकलों को खरीदने को लेकर क्यों सोच विचार किया जा रहा है। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम यही जानेंगे और साथ में ये भी जानेंगे कि भारत के M4 vehicle और Russia के कमास टाइफून जैसे व्हीकलों में ऐसा कौन सा मेजर डिफरेंस है जो दोनों को अलग बनाता है और इन दोनों व्हीकलों में से कौन सा व्हीकल अधिक ताकतवर है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। अब दोस्तों, इन दोनों व्हीकलों को ही अगर देखा जाए तो इन व्हीकलों को four by four mine protected infantry mobility vehicle के कैटेगरी में गिना जाता है और रिपोर्ट के मुताबिक इन दोनों व्हीकलों को लेके ही इंडियन आर्मी और आईटीबीपी के तरफ से, मतलब इंडो तिब्बतियन बॉर्डर पुलिस की तरफ से काफी इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है और जल्द ही Kalyani M4 के अलावा इंडियन आर्म फोर्सेस के बेड़े में ये कमाज टाइफून जैसे व्हीकलों को भी देखा जा सकता है। अब दोस्तों, आप लोगों को ये लग सकता है कि कमाज टाइफून एक रशियन ओरिजिन व्हीकल है जबकि Kalyani M4 एक भारतीय व्हीकल है। पर दोस्तों, ये बात संपूर्ण रूप से गलत है क्योंकि Kalyani M4 व्हीकलों को बेसिकली भारत के कंपनी Kalyani और साउथ अफ्रीकन कंपनी पैरामाउंट के पार्टनरशिप के तरफ से बनाया गया है और ये व्हीकल असल में कुछ और नहीं बल्कि साउथ अफ्रीकन एम बॉम्बे फोर के एक डेरिवेटिव वर्जन है, जबकि ये जो टाइफून व्हीकल है इसे भारत में रशियन कंपनी कमाज और भारतीय advance weapon and equipment India limited के द्वारा ज्वाइंटली बनाया जाएगा। और इससे आप लोगों को अंदाजा लग गया होगा कि किस तरीके से दोनों व्हीकल ही एक विदेशी व्हीकल होने के बावजूद इसे भारत में ही निर्माण करके एक भारतीय व्हीकल के जैसे आर्म फोर्सेस के लिए तैयार किया जाएगा। अब दोस्तों, Kalyani M4 को अगर देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक M4 vehicle काफी आसानी से टाइफून व्हीकलों को पावर टू वेट रेशियो में हरा सकता है क्योंकि इसमें अधिक ताकतवर इंजन का उपयोग किया गया है जो कि अधिक ताकत के साथ साथ अधिक टॉर्क को भी जनरेट कर सकता है। अब दोस्तों, Kalyani M4 व्हीकलों को अगर देखा जाए तो इसमें करीब करीब 465 हॉर्स पावर का इंजन का उपयोग किया गया है, जबकि कमास टाइफून में 257 हॉर्स पावर की इंजन का उपयोग हुआ है। और Kalyani M4 vehicle करीबन 1627 एनएम टॉर्क जहां पे जनरेट कर सकता है तो वहीं पे कमास टाइफून करीब करीब 1090 एनएम टॉर्क जनरेट कर सकता है। और दोस्तों ताकतवर इंजन और greater power to weight ratio होने के कारण ये जो Kalyani M4 vehicle है, इसके सुपीरियर एसिलरेशन के साथ साथ और हाई ऑल्टीट्यूड रीजन में इसके ओवरऑल परफॉर्मेंस और इवन पहाड़ी क्षेत्र में ऊंचाई वाले एरिया में जाने में भी इन व्हीकलों को आसानी होगा। हालाँकि दोस्तों अगर दोनों व्हीकलों को अगर देखा जाए तो ये बेहतरीन प्रोटेक्शन सिस्टमों से लैस है, लेकिन अगर इसके बावजूद भी दोनों व्हीकलों के प्रोटेक्शन सिस्टमों को और बेहतरीन ढंग से जांचा जाए तो M4 व्हीकलों में बैलिस्टिक प्रोटेक्शन सिस्टम के रूप में स्टेनेज वन we one three system का जहां पे उपयोग किया गया है तो वहीं पे कमास टाइफून में स्टेनेज वन we one four का इस्तेमाल हुआ है, जबकि ब्लास्ट प्रोटेक्शन के रूप में इसमें स्टेनेज वन we fourteen ए और फोर बी का उपयोग किया गया है तो वहीं पे कमास टाइफून में स्टेनेज वन we thirteen B का उपयोग किया गया है। जबकि दोस्तों इसके अलावा अगर व्हीकलों के पेलोड क्षमता को देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक M4 व्हीकलों के पेलोड क्षमता कमास टाइफून के मुकाबले में अधिक है। रिपोर्टों के मुताबिक M4 व्हीकलों के अधिकतम पेलोड क्षमता करीबन 2.3 टन है तो वहीं पे कमास टाइफून के अधिकतम पेलोड क्षमता करीबन 1.8 टन है। और दोस्तों अधिक पेलोड क्षमता के वजह से M4 vehicle और अधिक मिशन इक्विपमेंटों को लेके ट्रैवल कर सकेगा और इसके मिशन में फ्लेक्सिबिलिटी भी अधिक होगा। जबकि दोस्तों खाली पेलोड नहीं बल्कि रफ्तार में भी M4 vehicle आगे है और रिपोर्ट के मुताबिक M4 व्हीकलों के अधिकतम रफ्तार जहां पे 140 किलोमीटर पर आवर है तो वहीं पे कमास टाइफून के अधिकतम रफ्तार 100 किलोमीटर पर आवर है। हालांकि दोस्तों इस तरीके के स्पेसिफिकेशन को लेके जो कंपैरिजन है उससे व्हीकलों के एक्चुअल कॉम्बैट परफॉर्मेंस के बारे में जानकारी नहीं मिल सकता है और इन व्हीकलों में no doubt feature wise M4 vehicle तो आगे है, लेकिन एक्चुअली कौन सा व्हीकल अधिक ताकतवर है ये हमें तभी जानने को मौका मिलेगा जब ये दोनों व्हीकल एक दूसरे के आमने सामने होगा। पर M4 व्हीकलों को अगर देखा जाए तो ऑलरेडी इसका प्रोडक्शन भारत में हो रहा है और यूएन के अंतर्गत भी जहां पे इन व्हीकलों का उपयोग किया जा रहा है तो वहीं पे इंडियन आर्म फोर्सेस के तरफ से भी कुछ M4 व्हीकलों को खरीदा गया है, जो कि इन व्हीकलों के लिए एक पॉजिटिव बात है। पर अगर भारत को बहुत अधिक मात्रा में ऐसे व्हीकलों का रिक्वायरमेंट है तो ये भी कोई खराब बात नहीं होगा कि दो अलग अलग व्हीकलों को अलग अलग तरीके से प्रोड्यूस किया जाए, क्योंकि इनमें से कोई सा भी व्हीकल भारत के खुद के द्वारा निर्माण किया हुआ या फिर कहे तो डिजाइन किया हुआ नहीं है और दोनों व्हीकलों को ही भारत के कंपनी के तरफ से ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी और मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत बनाया जा सकता है। तो ऐसे में दोनों व्हीकल ही भारत के लिए सेम तरीके से उपयोगी होगा। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे ऐसे माइन प्रोटेक्टेड मोबिलिटी व्हीकलों को लेके भारत के अंदर चर्चा हो रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ के नाइन वज्र आर्टिलरियों के द्वारा भारत अपने आप को और अधिक सुसज्जित करने को लेके भी आगे बढ़ रहा है। दोस्तों आप सब लोगों को पता ही होगा कि इंडियन आर्मी के तरफ से अपने आर्टिलरी के रेजिमेंट को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए साउथ कोरियन कंपनी से के नाइन वज्र जैसे आर्टिलरियों को खरीदा गया था और ये भारत के उन कुछ पहले गिने चुने प्रोजेक्टों में से एक है जिसे कि मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत भारत में बनाया गया। के नाइन वज्र आर्टिलरियों को इंडियन आर्मी के लिए एल एन कंपनी के तरफ से भारत में बनाया गया है और रिपोर्ट के मुताबिक फिलहाल इंडियन आर्मी के पास ऐसे करीब करीब 100 के आसपास के नाइन वज्र आर्टिलरी है। पर दोस्तों इंडियन आर्मी में के नाइन वज्र आर्टिलरियों को शामिल करने के बाद इसमें कई तरीके के और बदलाव किया गया। वैसे तो इन आर्टिलरियों को पहले प्लेन और डेजर्ट एरिया में इस्तेमाल करने के लिए खरीदा गया था और बेसिकली ये भारत के स्विफ्ट अटैक स्ट्रेटेजी को एनहेंस करने के लिए ही खरीदा गया था, लेकिन साल 2020 में भारत और चाइना के बीच में जब झड़प हुआ तब इंडियन आर्मी की तरफ से कुछ आर्टिलरियों को हाई ऑल्टीट्यूड रीजन में खास करके लद्दाख के ठंड भरे एरिया में इस्तेमाल करने के लिए मॉडिफाई किया गया और उसके बाद इन आर्टिलरियों का टेस्टिंग भी लद्दाख एरिया में हुआ। और दोस्तों टेस्टिंग के फल से काफी अधिक खुश होकर इंडियन आर्मी की तरफ से और अतिरिक्त आर्टिलरियों को अब खरीदा जा रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक ये आर्टिलरी हाई ऑल्टीट्यूड रीजन खास करके लद्दाख जैसे एरिया में डिप्लॉय करने के लिए होगा। अब दोस्तों ऑलरेडी 100 आर्टिलरियों को खरीदने के बाद और अतिरिक्त 100 आर्टिलरियों को खरीदने को लेके जहां पे डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के तरफ से एक अप्रूवल दिया जा चुका है, तो वहीं पे अब मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि आने वाले समय में इंडियन आर्मी के बेड़े में कम से कम 400 के नाइन वज्र जैसे सेल्फ प्रोपेल हाउट्जर होगा। और दोस्तों इंडियन आर्मी में 400 आर्टिलरी करने के लिए कम से कम और अतिरिक्त ऐसे 200 आर्टिलरियों को खरीदने को लेकर ऑर्डर प्लेस करना पड़ेगा। मतलब आने वाले समय में शायद इंडियन आर्मी के द्वारा और 200 के नाइन वज्र जैसे आर्टिलरियों को खरीदने को लेकर ऑर्डर प्लेस किया जाए। यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि के नाइन वज्र आर्टिलरियों को इतने बड़े मात्रा में खरीदने के बाद अब इसका डिप्लॉयमेंट केवल मात्र पाकिस्तान के साथ लगे हुए बॉर्डर या फिर चाइना के साथ लगे हुए लद्दाख क्षेत्र में ही नहीं होगा, बल्कि अन्य क्षेत्र में मतलब across line of actual control और लाइन ऑफ कंट्रोल में भी इसका डिप्लॉयमेंट हो सकेगा। दोस्तों के नाइन वज्र आर्टिलरियों को अगर देखा जाए तो ये के नाइन थंडर आर्टिलरियों के ही एक वेरिएंट है और रिपोर्ट के मुताबिक ऐसे आर्टिलरियों का वजन करीब करीब 47 टन के आसपास है। हालांकि इसके अपग्रेडेड वर्जन का वजन 48.5 टन कहा जाता है और इसके अगर आकार को देखा जाए तो ओवरऑल इसका लेंथ 12 मीटर मतलब 39 फीट 4 इंच, जबकि इसका हल का लेंथ करीबन 7.44 मीटर मतलब 24 फीट 5 इंच है। इसका चौड़ाई करीबन 3.4 मीटर मतलब 11 फीट 2 इंच और इसका हाइट 2.73 मीटर मतलब 8 फीट 11 इंच है। के नाइन वज्र आर्टिलरियों को ऑपरेट करने के लिए पहले तो पांच क्रू मेंबर का आवश्यकता होता था, जिनमें कमांडर, ड्राइवर, गनर और दो लोडर होते थे, लेकिन अब इसके अपग्रेडेड वर्जन को ऑपरेट करने के लिए केवल मात्र तीन क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है, जिनमें कमांडर, ड्राइवर और गनर होते हैं और इसमें ऑटो लोडर कैपेबिलिटी को जोड़ने के वजह से अब लोडर का और आवश्यकता नहीं है। दोस्तों इन व्हीकलों में अलग अलग टाइप के शेल्स का उपयोग किया जाता है, जिसका रेंज करीब करीब 18 किलोमीटर से लेकर 60 किलोमीटर तक है। और दोस्तों व्हीकल में मेन गन के रूप में 155 मिलीमीटर बाई 52 कैलिबर का गन का उपयोग किया गया है, जो इनिशियली 48 राउंड्स को कैरी करता है, जबकि सेकेंडरी हथियार के रूप में इसमें 12.7 बाई 99 मिलीमीटर के हैवी मशीन गन का उपयोग किया गया है। जबकि इसके अलावा अगर व्हीकल को देखा जाए तो इसमें हॉर्स पावर वाले एक इंजन का उपयोग किया गया है, जिसके सहारे ये 67 किलोमीटर पर आवर के अधिकतम रफ्तार में ट्रैवल कर सकता है और इन व्हीकलों का जो रेंज है वो करीबन 360 किलोमीटर तक है। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि और अतिरिक्त मात्रा में अगर के नाइन वज्र आर्टिलरियों को खरीदा जाता है तो इससे इंडियन आर्मी को कितना सुविधा होगा? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यही पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।